भारत और न्यूजीलेंड के बीच पांच हुए वंडे मैच में अगर तूफान दिखा तो वो दिखा हार्दिक पंडिया का जिन्होंने एसले के एक ओवर में ही तीन लगातार छक्के लगा थी एक बार फिर से वही रूप पंडिये का दिखाई दिया जो चैंपियन्स ट्रॉफी में पाकिस्तान के खिलाब दिखा था एक के बाद एक लगातार छक्के गुस्सा उनकी आँखों में लगातार दिख रहा था और इसका खाम्याजा भुगतना पड़ा न्यूजिलेंड को जो न्यूजिलेंड ये सोच रही थी कि ये मैच तो पक्का हमने जीत लिया और अब कोई दिक्कत नहीं इन छक्कों से इस मैच को पूरी तरह से पलट दिया पंडिया ने पंडिया ने महस 22 गेंद देखे ली हैं दो चौके और पांच गगन चुमबी छक्के लगाए जिसमें उन्होंने 45 रन ठोक दिये इससे समझाता है कि पूरा का पूरा पासा कैसे पलट गया भले ही टीम इडिया एक गेंद पहले अल आउट हो गई हो लेकिन 252 रन का सम्मान जनक स्कोर तो लगा ही दिया और इसमें पांडिया का तूफान सब अरतस्त था कोई गेंद बाज नहीं छूड़ा फिर चाहे वो बोल्ट थे या ऐसले जो भी मिला गेंद सीधा सीमा रेखा के बाहर ही मिली और हारदिक पांडिया ने अपनी बैजजदी के बाद पहली बार दिखाया कि उनकी आखों में अभी खे ए भाचा ही